हेलो फ्रेंड्स, पैतृक ज़मीन, यदि आपके पिता ने पैतृक ज़मीन की registry कर दी है, कोई भी पैतृक ज़मीन की registry, वसीयत, गिफ्ट डीड, तो आप उसे वापस कैसे लें और इस पर कानून आदेश क्या है, मैं आपको विद प्रूफ के इस वीडियो में आपको बताऊंगा। साथियों, सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा समझाऊंगा आपको कि पैतृक ज़मीन होती क्या है। पैतृक ज़मीन वो होती है साथियों जो आपके पिता को आपके दादाजी से विरासतन प्राप्त हुई है, ना कि गिफ्ट डीड ना वसीयत, ठीक है, विरासतन मरने के बाद प्राप्त हुई है, ठीक है, तो वो होती है पैतृक संपत्ति। तो उसे मान लीजिए आप पिताजी ने बेच दिया तो उसे वापस कैसे करा सकते हैं, ठीक है। एक चीज़ मैं आपको और बता दूं, यदि आप कोई कानूनी सलाह लेना चाहते हैं साथियों ले सकते हैं, या आप ये कानून लेना चाहते हैं ये भी ले सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। साथियों, इसके लिए आपको समझना होगा, हिंदू विधि की दो शाखाएं हैं, मिताक्षरा और दायाभाग। मिताक्षरा ये कहती है कि भाई अगर कोई पिता है, उसके घर में पुत्र पैदा हो गया तो उसी दिन से उसका पैतृक संपत्ति में अधिकार हो गया। अब पिता का भी संपत्ति में अधिकार है, पुत्र का भी संपत्ति में अधिकार है, तो पिता को बेचने का यानी कि अंतरण करने का अधिकार नहीं है पुत्र होने के कारण, उसका अधिकार जो है ये सीमित रह जाता है, ठीक है। इसलिए पैतृक संपत्ति को नहीं बेचा जा सकता, ऐसा माना गया है। सुप्रीम कोर्ट में कोर्ट ने भी कई बार ऑर्डर दिए कि पैतृक संपत्ति को इस तरीके से नहीं बेचा जा सकता है। कुछ कंडीशंस भी बताई साथियों, कुछ कंडीशंस जैसे मान लीजिए कोई पैतृक ऋण है, कोई बीमारी है, शादी वगैरह है, तो इसके लिए बेच सकते हैं, बाकी नहीं बेच सकते, ठीक है। अब साथियों आप कहोगे ये फालतू की बातें बहुत हो गई, अब आप सीधा कानून बताइए हम वापस कैसे लें, ठीक है। चलिए वो आपको बताता हूँ। देखिए साथियों, यहाँ पे देखिए जब नहीं बेच सकता है कानून में लिखा है, ठीक है। जब आप हिंदू मिथाक्षरा और दाया भाग देखेंगे तो स्पष्ट लिखा है, ठीक है। कई वीडियो भी मैंने अपलोड किए। तो अब आप कहेंगे कानून है तो नहीं बेच सकते, बिल्कुल हाँ। अब देखिए मैं आपको बता दूं, कई लोग कहते हैं अरे कुछ नहीं होता, तो मैं आपको बता दूं, देखिए मिथाक्षरा विधि से शासित हिंदू, आपके यहाँ मिथाक्षरा हिंदू विधि लागू होती है, मिथाक्षरा शाखा, और आपके ऊपर भी प्रभावी होगी। हिंदू द्वारा उस अन्य संक्रमण को जो उसके पिता ने पैतृक संपत्ति का क्या किया है, किया है, संक्रमण यानी कि ट्रांसफर, आपके पिता ने पैतृक संपत्ति का ट्रांसफर कर दिया, ट्रांसफर यानी कि बैनामा से किया हो, दान से किया हो, वसीयत से किया हो, किसी को ट्रांसफर कर दिया है, आपास्त कराने के लिए यानी कि उस ट्रांसफर को, उस registry को जो भी है उसे कैंसिल कराने के लिए कितना समय है साथियों, बारह वर्ष तक का समय। जब पैतृक संपत्ति वापस ही नहीं हो सकती तो ये कानून क्यों बनाए गए भाई, सोचने वाली बात है, ठीक है साथियों। तो लिमिटेशन एक्ट 109 आप देख सकते हैं, उसमें साथियों जो कानून जो है वो 12 वर्ष तक का है।
अब यदि आपका कोई लीगल क्वेश्चन हो, कंसल्टेशन सलाह लेना चाह रहे हैं आप, या आप उत्तर प्रदेश में ज़मीन देख रहे हैं, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवाना चाह रहे हैं, जैसे ज़मीन विवादित तो नहीं, सरकारी तो नहीं, कोई वो तो नहीं, या आप इस कानून की पीडीएफ लेना चाह रहे हैं साथियों, तो कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, ठीक है। और सोशल मीडिया अकाउंट्स की भी लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दी गई, आप चाहे मुझे फॉलो करिए और सपोर्ट।